लास्ट येर का जितना भी सेटी पीजी का एक्जाम हुआ था उसमें हम मोस्ली हिस्टी की बात कर लें तो उसके बारे में हम डिसकस करेंगे हमारा नया कोस्ट जो है चाड़क क्या बैच इसके बारे में तो आप अच्छे से जान रहे हैं दूसरी चीज में हम लोग नया कि काफी कुछ देखने के बाद मिला है कि जो कुछने का पैटन था वो काफी चेंज हुआ था और दूसरी चीज यह है कुछ-कुछ नय-nय टॉपिक एड हुए थे तो इस बार के जो स्यूटी का पेपर है उसमें हमें यह ध्यान लखना है कि वो जो नय-nय टॉपिक एड ह दूसरी चीज को अपको ध्यान रखना है कि जो नय रिसर्च हुए है जितना भी स्यूटी पेपर को लेकर इस बार हुआ है जो नय-nय नय कोशन पूछे जा रहा है उनका पैटन जो रहा है नए-nय जो इंफोर्मेशन उनको एड किया जा रहा है तो इन चीजों को ध्यान म मैं रिया आप लोगों की सामने जो नया स्लेबस है उनमें किन-किन चीजों पर ज्यादा फोकस करना है पिस चीजों को कहने कहना है बताना है आपको और ताकि इससे क्या है कि आपकी जो पढ़ाई है वो काफी अच्छे से हो सके सबसे पहले यह देखने कि जो हमारा इंसें हिस्ट का स्लेबस है इसमें जो इस्ट फावरी से कि तो न इस से हो रही है स्टॉन चैक आपको अच्छा से पता है कि इसको यह जो तो पहले किन लोगों ने कौन कौन से हिस्टोरियन ने रिसर्चर ने इसको तीन तीन भागों में बाटाए है तीक और दूसी चीज यह ध्यान रखने कि जो भी नए साइड कोजी जा रही है इस इन फॉर्मेशन आप नोट करते जाएगे और उसको अच्छे से कवर किजिए क साइड करें आप और पाई तो ऑफ रहा यह जो भी साइड को पढ़ते हैं किस्तेट में इस ताइम है थो नेम धिया जैगा अतरण्जित खेड़ा का पूछा जयाता है कहां पे है तो आपको यह ध्यान रखना है कि जो भी साइड भी पढ़ते हैं वह तो फैस्ट में हैते हैं कब खोजी गई है ठीके इन चीजों को आपको ध्यान रखना है क्युक्वार एक परसन कई अलग अलग साइडे खोषते हैं तो उनका प्रॉंटीकल में कॉस्चंद दे देता है कि आप इनको क्रॉंटीकल बें सेट करिये कि कौन पहले खोजी गई कौन बाद में खोजी कि कौन उसके बाद खोजीगी ऐसे कोश्चन बोस्त ली स्टोर इसे पूछे जाते हैं और इंडस फैली सिवलाइजेशन ने पूछे जाते हैं कि इसके जितनी साइडें खोदी जाती है उसके बाद उनको ओर्डन में लगाने के लिए बोला जाता और दूसरी चीज जो जो भी को खोजते हैं उनके नाम भी दे दिया जाते हैं कि पहले उत्खनन किस ने कराया उसके बाद किस ने कराया उसके बाद किसने कराया इसके गाइडलाइन्स में हुआ है इतने समय के लिए वग यह ऐसे नए ताइप से कौश्चन पूछे गए हैं तो इस चीज को आपको ध्य एक हजार बीसी के बार का टाइम पीरिड देखेंगे तो यह आइरन एज में आ जाता है तो इस चीज से इसका डिफरेंट देखेंगे दूसरी चीज यह देहान डखी नहीं कि इंडस फैली सिवलाइजेशन में जो जो एविडेंसेज है ठीक है वो मोस्ली लोहे से नहीं बनी है इतना ध्यान डखना है और हमको यह भी समझना है कि जो एविडेंस मिल रहे हैं वो किन-किन चीजों के बारे में बता रहे हैं या उ सबसे ही इंपोर्टें चीजे का होती है कि mostly ये रीवर के जितने भी साइड में है यह हमारा देहरें है धर आलमगीर है ये हंदल के किनारे हैं येंशिन हैंуждl के किनारे जो जो yamquartoz पढ़ रहा है ठीक है और इन नदियों के पास जो मुश्री इधर का एरिया है यह किन-किन सहायक नदियों के किनारे है यह बहुत इंपोर्टन पूछता है कि कहां कहां कौन-कौन सा अभी पूछने लोथल किस नदी के किनारे भोगवा नदी के किनारे है और काली बंगा किस किनारे वाना थली कि इसकी किनारे है तो इन छीजों को ध्यान ड़ायन करें या जब भी पढें से किनारे यह जो किसी किनारे přिंदेल developing यह बहुं 받ु आप लें एक आप लें लिए इन ड्रें Penac tires हा 5 कर सकते हैं उसके की नधियों के नारि यह जा है यह स्थान रहे हैं दूसरा चीज यह आपको ध्यान रखना है इस जितने वह पात कि अभल प्व एसना से अंभ यह रहा है जो ज्यादर से जाद़ पूछे जाते हैं वह इसके जो एक पूछे जाते हैं कि अ वह चुछी बच्चे करन दोखना है ea वो अलग-अलग एरिया से इसे नाम लिखके जैसे यह मोहनजोदाडो हो गया यह हरपा हो गया यह काली बंगा हो गया ठीक है फिर जो जो समान मिले हैं उनके उनके नाम लिखते जाएगे इससे क्या है कि यह आपको हैप करेंगे कि चार्ट आपके पास प्रिपेर हो जाएगा आराम से आपको याद करने में काफी अच्छा रहेगा और आपको जल्दी भूलेंगी भी नहीं कि कि फिल जीघ्रů से समान मिले हैं कौन-कौन से वस्तूश मिले तो वह आपको याद करने में ज्याद कि आपको ज्यादा से ज्यादा ज्यादा करने में दिक्कत होती है वह दिकत himself तो अपको हर जगा से में जाएगा और उसको पढ़ने और समझने में धिक्कत होती है तो इस शोच को आपको ध्यान द्यान करना है जिसे हमारी जो confusion है वह confusion नो क्योंकि सबसे ज़ाधा confusing subject ही हिस्ती होता है अब बात करेंगे वैदिक जाने किश म का फर्स्त पेस्स ने बारे में सब्सक्राइब घ्ल उसके नो बारे में बताया गया है तो इस व्रिग्वेद के बारे में इस की पोछ सकता है कि पूच्य को नियुक्डियार कि इस सबसे पूराना मंडल pale और यह चीज भिधान नवा मंदा सोंदेवका को समर्पित है तो यह रिग वेदिक एज में रिग वेद को ही संकलन किया गया उसके बाद हम लोग लेटर वेदिक पीरियड देखते हैं उसमें चारो वेद उपनिशत अड़यक पुराड और जितने भी धार्मिक गरंथ है ठीक यह को सभुत इसने यह रिगवेदि को रिष्ट को हम लोग डिसकस करेंका होरत का ईट नवागने आईन दुभूत को सथक्तूर reduce को क्या का शाए threat करें evolving तो इस तरीके से आप जब भी पढ़िए जो भी टॉपिक पढ़िए आप यह चीज ध्यान लग लग कहां किसके स्टेप पे नए वर्ड मिल रहे हैं या उनके में उसका मीनिंग क्या है अगर कोई परसन मिल रहा है उसका क्या काम रहा है उसकी क्या क्या ड्यूटिया रही है दूसरी चीज उसके इंपोर्टेंस क्या रही है उस समय के सोसाइटी या कल्चर में वह कहां तक इंपोर्टेंट रखता था या उसकी क्या वैलू होती थी इस चीज को जरूर ध्यान लखेगा ठीक है और दूसरी चीज हम लोग यह देखेंगे कि इसके बाद जो मारा व्य च्णकारी प्रप्त करते हैं तो सबसे बहुंत से हुआ है सबसे पहले हैं जानकारिंव नहीं अ कि आदेडनेस्टी पहले नहीं रहा हो हुआ है लेकिन हरेक यिकर्ण टैनिस्टीं से पहले नहीं धरें यह प पुर्वकासी के शाफशक की रहे हैं इन्होंने यह किया है कुछ अभी लेखों में इसका वरेडन मिलता है तो यह जानकारिया हमें मिल जाती है लेकिन जम इन्सियंट हिस्टी को पढ़ते हैं तो हर्यक डानिस्टी से सुरुआत करते हैं इसमें यह ध्यान में रखके चलना है यह भी हो रहा है क्योंकि उसी टाइम लोग देखेंगे जैनिजम और बादिजम का परचार पूरे भारत में हो रहा है भारत से बाहर पहली बार बात धर्मे का परचार असोका के टाइम परियेड में हुआ इस चीज को ध्यान रखिएगा ठीक है जब भी भारत के बाहर की परचार की बात की क्यां द्याते रहती है तो वह मार kän डायंस्ती के काइं जाता है इस चीज को धियान रखिए दूसीं कि जो सबसे इंप्वाटेंट रही है कि आ देखें तू्她 कि तस्टाम के बुर। भारत से बहर लोग जा रहा है। थेक्पर भारत मिंसमर ठांगेas शोलजों को साथ लेके आ रहे हैं तो इन यह को आपको द्यान रखना है और से हम Greet रही हिता है दोनों सकता हुँ इस प्रभावित होते हैं आर यह द्याने के बेन दुषार साफित है तो महावीर जैन अंका संबंधि भी रहाै वी एसी पता चलता कि दोनों आपस में जुड़े हुए हैं और आगे चलके टीनों डानेस्टियों में गए देखेंगे इनका टाइम पीरेड काफी कम- tooth और नाध जो है इसका अब बेसिकली त्याहिन देना है कि यह पूछने माला है कि यहां का अडमिनिस्टेशन था उसमें डिफेरेंट डिफेरेंट टेपार्टमेंटे जैसे टैक्स डिपार्टमेंट के लिए कौन से सब्द यूज किया जाते थे आपको ऐसे जो अलग अलग नाम से जाना जाता था जो ट्रेडिंग कम्यूटी है उनको किन नामों से जाना जाता था, कौन-कौन से टैक्स लगते थे, उनको अलग-अलग नाम से क्या कहा जाता था, कितना-कितना परसेंट लिया जाता था, यह ऐसी चीज़े आपको पूछेगा, जो मौरयन इस से पूछता है, जो ज्यादा इंपॉर्टन चीज़े हैं, कि छोटे चोटे टाइम के लिए अलग अलग डाइस्टियों का टाइम रहा है इस शीज को ध्यान लखना है बेसिकली हम रिसमें पर ज्यादा फोकस करेंगे क्योंकि कुसान के टाइम पीरेड में हम लोग देखेंगे करने जिसमें बहुत धन का प्रचायत परसार हुआ है तो कि लेटर मौरें के बार की बात करेंगे तो इसमें सबसे इंपोर्डन टॉपिक जो आ जाता है वो गुता डानेश्टी आ जाती है और थोड़ा बहुत कॉश्चन साथ वाहन के अभिलेखों से पूछे जाते हैं कि गौत्मी बलसरी का अभिलेक में क्या बताया गया है संगम साहितिके के बाद से मिल रही है तो इस चीज को आपको ध्यान लखना है कि जो संगम एज है संगम एज के बाद से हमें साउथ की हिस्टी के बारे में इंफोर्मेशन मिल रही है कि जो भी महां तीनों काउंसिल हो रही है पहली और तीसरी मदूरे में हो रही है दूसर और भारत में किन-किन एरिया में है जैसे अभी हम लोग देखेंगे और उसमें लोग देखेंगे समध्रुप्त के बारे मंपढ़ते हैं अला कि अब हम आप सहित्स से पहले का तो को इनफर्मेशन नहीं है लेकिन जहां समुद्गुप की बात करते हैं तो यह देखते हैं कि उसने उत्तर में 9 उत्तर में 9 और दच्छड में 12 सासकों को पराजित किया है उस टाम यह पूछा जाता है काफी फेमस कोश्चन रहा है कि समुद्गुप के टाइम पीरियड में दच्छड में पल्लव इसको समुद्गुप ने हरा दिया था तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं वोसली आपको ऐसे बारा नाम यह उत्तर के यह द्याने अलग अलग जो विद्वान लिखे हैं इनके बारे में वह उन्होंने इनके जो बिजय को धर्म बिजय कहा है ठीक है और मतब की नीत तो थी ही इसको भी अच्छे से एक्स्प्रेंग किया हुआ है प्लस अलग अलग राजाओं के स्टेट्मेंट रहे हैं कुछ इस चीज को भी बताया गया है तो यह चीज आपको ध्यान लखना है जितनी भी आपको एड्मिनिस्टेशन पढ़िएगा उसका एड्मिन से पूछे जाते हैं तो इस चीज पर ध्यान के क्योंकि एक कंफ्यूज करने वाला काफी टॉपिक होता है दूस्ती जो इंप्वाटेंट रही है यह मैंने बताया कि यसे अभी हम लोग गुपता डानिस्टी पढ़ेंगे तो वाका टक डानिस्टी को पढ़ेंगे फिर सक् कि उसने पुत्री का बीवा कर दिया था प्रभावती गुपता इसे वाका टक से उनका रिलेशन में इंटेन हुआ इसके बाद हम लोग दख्षिड में देखेंगे कि और भी जो डानिस्टी हैं वो डेबलप हो रही है वो उनके बारे में पढ़ना है ठीक है जिसे जो में डानिस्टियां कमजोर हो जाती थी तो उसके सामन्त विद्रो करके स्वयम सतनतसासक बन जाया कर रहे हैं यह चीज आपको ध्यान लखना है दूसरी चीज जो इंपोर्डेंट रही है जो मोस्टली कोश्चन पूछा जाता है गुपता डानिस्टी के बाद तो वह च कि अभिलेख में किस चीज का वरण मिलता है हर्चवार्दुन के पराजित होने का वरण मिलता है इस चीज को ध्यान लखना है अभी पूछ सकता है यह चैनल अभिलेख में पुलकेसिंदुती ने हर्षवर्धिन की सीमा को कहां तक रूध कर दिया था तो यह चीज आपको अगर आप अच्छे सो इसको पढ़ेंगे तो बता देंगे नर्मदा के ऊपर तक ही उसको रूध कर दिया था मतब दक्षट भार्त में परचार परसार करने से रोक लगा दिय है एक एक एविडेंस जो जैसे मुस्ली अभिलेक जो है यह हम लोग पढ़ेंगे तो मुस्ली असो का कि जित्ते भी अभिलेक है आप उसको अच्छे से देखिएगा उसमें अलग अलग लैंग्वेज में लिखे गए हैं तो इससे भी कॉश्चन पूछे जाते हैं कि कौन- दो दो भासाओं में लिखे गया है घीक है जैसे एरगुड का है वो ब्रह्म्ही और खर्गोष्टी दोनों में लिखा गया है सरे 17 का है वहाब ही-दोनव लैंग्वेज में लिखा गया है यह दोनों हाई लेकी हैं ति के अलग अलग छेत्रों में पाएगा है उसके जितने अभी लेक्षा मोस प्राकर्त यह जो जैसे लोग इंसें टाइप के इंसेंट टाइम में जो स्टार्टिंग में देख रहे हैं वर्दिजम और ज्यानिजम का लिए रिव्य जन्री वह रहा है वैसे ही अगर हम लोग सात्मीं आठ्मीं और नौवीं सदी की बात कर लेंगे तो वेश्चो धर्म और स्युमत का जादा प्रस्टिन हो रहा है सबस्यादा ज्यादा ज्यादा देखेंगे तो दच्छिट भारत का एरिया है इसमें ज्यादा सब्सक्राइए और दच्छिट भारत को देखेंगे उसमें ज्प्रशन को दोनों को दिया घ्यादा में प्रचार प्रसार हुआसे दुगनी तेजी से भारत को दिखेंगे उन्मीं और दस्वीं सदाप्ति की बात करेंगे तो मूर्सी ज त्युक्त तो प्रतिहार पाल और राष्ट्रपूट दिन टीनों डार इस्ट्र में अच्छे से बताता है तो इन तीनों की स्ट्रिंगे तो कन्नौश पे नियंत्रड करने अधिकार करने के लिए ट्राइपार्टी स्ट्रगल बन रहा है जिसमें तीनों पार्टियों का काफी मेजर रोल रहा है तो इसको आपको ध्यान रखना है और जुछ इंडिया में हम्लोगों को ये देखना है कि मुष्ञ कुछ जैसे अस्थापत निर्माहर्ट कर निर्माण हो रहा है अब जैसे एक्जामपल के लिए हम बात करें तो सारनाथ का अप लोग yapmış चैनल मत्हाया देखे दॉखनात है सार्नात में जो बुद्धी की मूर्ती है वो भूमी इस पर्स मूद्रा में है ये गुपता डैनिस्टी में डबलफ की गई मुद्रा है ठीक है तो इन चीज को ध्यान में रखना है कुशान के टाइमिंग पे उनकी खड़ी हुई मूर्ती का प्रसिलिंग जादा रहा है जो ग दूसरी चीज मंदिर का अगर अगर और देखेंगे तो गुपता डैनिस्टी से देखेंगे और दच्षड भारत में मंदिर के विकास की बात करेंगे तो विमान सैली का हो रहा है पर दिछड़ा पात का हो रहा है इन चीजों को आपको धियान रखना है कि किन-किन मंदिरो में इसका एक्जामपल लिया गया है किस मंदिर का वीमान सबसे उपर है या वीमान सैली गोपूरम का निर्माड किया जा रहा है इन चीजों को आपको ध्यान लखना है तो आप अच्छे से इंसेंट का टॉपिक कवर कर लेंगे दूसरी इंसेंट में इंपोर्टेंट रही है कि कौन मुद्र जिम की मुद्राइन छपींग है या जिन्हों ने अपनी मुद्रां प्रचलेंकर आयं वह कौन कॉन्सी सिंबल्स जान मुद्राओं में मोसले गुत्ता रानेश्टी की बात कर लें और 200 डिंसरी कोई होते थे शिजपर होते थे इस अहीं कोसली कि दिया ऋग तो गुपतर डानिस्टी के साथ ही वेंगी के चालुक भी गरुड का सिंबल यूज़ करते थे यह चीज आपको ध्यान लगा सकते हैं कि जो भी भैष्णो धर्म की है यह कि गुपतर डानिस्टी में ही हम लोग देखेंगे बैष्णो मत का भागवद धर्म का पचार पसार का च्रीज जादास करएं तो भागवद भिष्णू से रिलेटेट सिंब़ को जादा यूज कर रही है तो इन चीजो को अपको ध्यान डखना है उपादिया हैं कि आ अलोबर कवर हो जायेगा चलिए इन्सेंट का हमारा तौपिक अच्छे से कवर हो गया है और अलोबर जो हम करिव और अच्छे से उन चीजों सब्सक्राइब रखक्राइब ज्यादा से ज्यादा आप practice करेंगे question का तो वो अच्छे से हो जाएगा चलिए all the best अच्छे से पढ़िए